ओम शांति। आज 24 अक्टूबर 2024 है और आज की मुरली में बाबा ने हम बच्चों को दिल से सच्ची सच्ची चेकिंग करने के लिए कहा है। बाबा ने कहा कि दिल से सच्चाई से पूछो और क्या क्या पूछो इसकी डिटेल हमने आज मुरली में जानी। जैसे आज बाबा ने मुरली के अंदर सच्चाई के गुण को हाईलाइट किया है, ऐसे ही अव्यक्त इशारों में भी आज बाबा सच्चाई और सच्चाई के साथ साथ सफाई इसका महत्व बता रहे हैं। तो आइए सुनते हैं संस्कार मिलन करने के लिए आज के बाबा के Avyakt Ishare. मन में जब कोई संकल्प उत्पन्न होता है तो उसमें सच्चाई और सफाई चाहिए। अंदर में कोई भी भाव स्वभाव पुराने संस्कारों व विकर्मों का कचरा नहीं हो। जो ऐसी सफाई वाला होगा वही सच्चा होगा और जो सच्चा होगा वह सबका प्रिय होगा। उसमें भी सबसे पहले वह प्रभु प्रिय होगा, फिर दैवी परिवार का प्रिय होगा। संस्कारों की टक्कर से बच जाएगा। आज बाबा ने हमें सच्चाई सफाई की बहुत गहराई बताई है, जिसमें बाबा ने कहा कि सबसे पहले तो हमें चाहिए संकल्पों की सच्चाई और सफाई। संकल्पों की सच्चाई और सफाई से बाबा का क्या अर्थ है कि हमारे संकल्प में कोई भी विकल्प का किचरा ना हो। पहला संकल्प ही कल्याण का हो, पहला संकल्प ही शुभ भावना को हो। पुरुषार्थी जीवन में जब होते हैं तो कोई भी व्यक्ति को देखते हैं, उसके भाव स्वभाव को देखते हैं, तो अपने भी उस प्रकार के पुराने भाव स्वभाव, आसुरी भाव स्वभाव इमर्ज होने की कोशिश करते हैं। लेकिन संकल्पों में युद्ध करके हम उनको शांत कर देते हैं कि नहीं नहीं, बाबा ने तो ये नहीं कहा, बाबा ने तो ऐसा कहा। तो बाबा कहते हैं संकल्प में भी सच्चाई और सफाई का मतलब ये है कि दूसरे के गलत स्वभाव स्वभाव को देखते हुए मेरे अंदर कोई भी गलत स्वभाव संस्कार संकल्प में भी ना उत्पन्न हो। ये सोच में ही ना आए कि मैं भी इसको ऐसा करके दिखाऊं। ये तो हो गई संकल्पों की सफाई कि हमारे संकल्प स्वच्छ हैं, शुद्ध हैं। अब संकल्पों की सच्चाई, तो संकल्पों की सच्चाई मतलब अपने आप से हम पूछें कि कहीं हम मन में भी तो अपने आप को धोखा नहीं दे रहे, अपने आप को सही मान रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर हम जानते हैं कि हमारे अंदर ये कमी थी, या कोई भी चीज़ हमने की उसमें कोई स्वार्थ का भाव था संकल्प में, तो ये सच्चाई नहीं है।
तो जब संकल्पों की सच्चाई और सफाई होती है तब हम हर आत्मा को प्रिय बन सकते हैं। जो बाबा ने कहा उसमें भी सबसे पहले प्रभु प्रिय, क्योंकि हमारे संकल्पों तक को भगवान जानता है। भले वो कहे कि हमारे मन को वो पढ़ता नहीं है बैठ करके, लेकिन फिर भी हमारे मन के संकल्पों को वो पहचानता है, स्वप्न तक को पहचानता है। तो जब हमारे अंदर इतनी सफाई हम कर देंगे, ना किसी और के भाव स्वभाव रखेंगे, ना अपने पुराने भाव स्वभाव का किचरा होगा, तब सहज ही हम दिलाराम के दिल तक नशीन बन सकते हैं। और जब हम प्रभु प्रिय बनते हैं तो सहज ही बाबा के सारे गुण हमारे अंदर इमर्ज होने लगते हैं, क्योंकि बाबा से सहज कनेक्शन हो पाता है। सच्चे दिल पर साहिब राज़ी, और उस साहिब से पूरा वर्षा लेकर मैं दैवी परिवार की भी प्रिय बन जाती हूँ। और इससे ही हम सारी आत्माओं का कल्याण भी कर सकते हैं। ओम शांति।